Hello friends, welcome to my channel Picture Abhi Baki Hai. और दोस्तों आज की हमारी मूवी है the courier. यह मूवी एक बहुत ही अच्छी क्राइम ड्रामा थ्रिलर मूवी है और साथ ही साथ दोस्तों ये मूवी एक सच्ची घटना पर आधारित भी है, इसलिए हमारे इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही कीमती है। तो मूवी की शुरुआत में हमें चाइना के हांगकांग शहर के पोर्ट को दिखाया जाता है, जहां पर कई सारे कार्गो लाए जा रहे थे। इनमें से एक कार्गो को एक ट्रक पर लोड किया जाता है और फिर उस कार्गो को फुल सिक्योरिटी के बीच से एक वेयर हाउस तक पहुंचाया जाता है। आगे उस कार्गो को ओपन किया जाता है तो हम देखते हैं वो पूरा कार्गो नोटों के बंडल से भरा हुआ था और उन नोटों के बंडल के बीच में एक लड़का बैठा हुआ था। आगे वो लड़का कहता है, मेरा नाम इवान मार्केस है, मेरा जन्म स्पेन के वेलाकस में हुआ है, मेरे साथ इस कार्गो में one point five five billion euro cash है। आगे उन पैसों को काउंट किया जाता है और इवान हमसे कहता है one point five five billion euro को मैंने हांगकांग में कुरियर करवाया है और इसका कमीशन मुझे इस अमाउंट का तीन परसेंट मिला है। आगे इवान हांगकांग में ही पार्टी कर रहा होता है, तभी पुलिस वहां पर आकर उसे अरेस्ट कर लेती है। अब मूवी में आगे हमें दो हज़ार एक की मैड्रिड की घटना बताई जाती है, जब इवान एक मामूली सा ड्राइवर था, यानी वो गाड़ियों को पार्किंग में लगाया करता था और जब भी रईस मालिकों को जरूरत थी वो उनको गाड़ी लाकर उनके हाथ में सौंप दिया करता था। आगे इवान अपना काम खत्म करके अपने घर पर जाता है। तब इवान की मॉम कहती है, तुम्हारे डैड तुम्हें सुपरमार्केट में काफी मिस कर रहे थे। तब इवान अपने डैड को देखता है जो अपने छोटे से सुपरमार्केट में अपना काम कर रहे थे। तब इवान कहता है, हाँ मुझे पता है वो मुझे याद कर रहे होंगे, पर मेरे कुछ दूसरे प्लान है, मैं उनका ये काम नहीं करना चाहता। आगे इवान कहता है, एक समय था जब मेरे पिता मेरे हीरो हुआ करते थे। आगे हमें इवान के पिता को दिखाया जाता है जो एक बैंक में लोन लेने जाते हैं और तब उनके साथ उनका बेटा इवान भी मौजूद था। इवान के पिता का सपना था कि वो लोन लेकर मैरिज बैंक्वेट खोलना चाहते थे। ये समय सन नाइनटीन नाइंटी टू का था जब स्पेन में लगातार डेवलपमेंट हो रहा था। इसी समय इवान के फादर ने अपना रेस्टोरेंट बिजनेस स्टार्ट कर दिया था और ये बिजनेस काफी अच्छा चल पड़ा था। और इसी के अगले साल नाइनटीन नाइंटी थ्री में देश में इकोनॉमी रिसेशन आ गया था। इवान के पिता का बिजनेस भी ठप पड़ गया था और वो भी लोन की रकम नहीं चुका पा रहे थे, इसलिए उन्हें भी सब कुछ बेचना पड़ रहा था। अनएम्प्लॉय रेट पच्चीस परसेंट तक बढ़ चुका था। इस घटना के बाद से इवान के पिता बहुत दुखी हुए और वो दिन भर टीवी देखते रहते थे और देश के नेताओं और पॉलिटिशियन को कोसते रहते थे। इवान भी अपने पिता की ऐसी हालत को देखकर उनसे दूरी बनाने लगा। आगे कुछ लोग होटल में पार्टी कर रहे थे। तब इवान का दोस्त कहता है, तुम वो पार्टी में देख रहे हो मिस्टर माइनर को, वो काफी रईस आदमी है। मिस्टर माइनर काफी नशे में था और वो पार्टी छोड़कर एक सूटकेस अपने साथ लेकर वहां से निकल गया था। ये देखकर इवान अपने दोस्त को कहता है, ठीक है उसे मैं संभालता हूँ। मिस्टर माइनर होटल से बाहर आता है तब इवान उसके लिए उसकी गाड़ी लेकर जाता है। माइनर काफी नशे में था और वो खड़े खड़े हिल रहा था। तब इवान कहता है, सर यदि आप चाहो तो मैं आपके लिए कोई टैक्सी बुलवा सकता हूँ। माइनर कहता है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मैं गाड़ी चला लूंगा। मुझे सुबह नौ बजे तक किसी भी तरह ब्रुसेल पहुंचना है। यदि तुमने मुझे सही समय पर पहुंचा दिया और मेरे पास शॉवर करने का टाइम बच गया तो मैं फिर तुम्हें पूरे पाँच सौ यूरो दूंगा। तब इवान पूरी रात गाड़ी ड्राइव करके सुबह नौ बजे से पहले मिस्टर माइनर को ब्रुसेल तक पहुंचा देता है और मिस्टर माइनर अपना सूटकेस लेकर एक दरवाजा खटखटाते हैं। तभी एनी नाम की लेडी दरवाजा खोलती है। तब एनी इवान को देखकर पूछती है, ये आदमी कौन है? माइनर कहता है, वो कोई नहीं है, चलो हम काम खत्म करते हैं। आगे एनी मिस्टर माइनर के साथ ऊपर चली जाती है। इवान नीचे इंतजार करने लगता है और थोड़ी देर बाद माइनर वापस नीचे आता है। तब उसके पास उसका सूटकेस नहीं था और वो इवान को तीन सौ यूरो दे देता है। तब इवान कहता है, लेकिन तीन सौ यूरो क्यों, मैंने तो एक सौ दस की स्पीड से गाड़ी भगाई थी। माइनर कहता है, लेकिन मुझे शॉवर का टाइम बिल्कुल नहीं मिला जो कि हमारे बीच तय हुआ था। यह कहकर माइनर अपनी गाड़ी लेकर वहां से निकल जाता है। माइनर के वहां से जाने के बाद इवान उस दरवाजे को खटखटाता है। तब एनी वापस नीचे आती है और इवान उसे कहता है, वह आदमी कुछ गड़बड़ है, मुझे नहीं पता आप लोग क्या काम करते हो, लेकिन वो आदमी जो आपके लिए काम करता है वो काम मैं उससे बेटर कर सकता हूँ। क्या आपको पता है वो आदमी आपके पैसे चुराता है? तब एनी इवान को वहीं रुकने का बोलकर ऊपर चली जाती है। आगे एनी ऊपर जाकर उन पैसों को काउंट करवाती है जो माइनर लेकर आया था। आगे एनी नीचे जाकर इवान से कहती है, तुम बिल्कुल सही थे, तुम्हारा नाम क्या है? इवान कहता है, मेरा नाम इवान मार्केच है। एनी पूछती है, और तुम अभी क्या करते हो? इवान कहता है, मैं एक बहुत ही अच्छा ड्राइवर हूँ जिस पर आप ट्रस्ट कर सकते हो। एनी कहती है, क्या तुम दस हजार यूरो पाना चाहते हो? इवान कहता है, हाँ बिल्कुल। आगे एनी इवान को कुरियर करने के लिए एक मिनी ट्रक भेजती है। तभी हमें बताया जाता है कि इवान जब माइनर को ब्रुसेल छोड़ने जा रहा था तब माइनर काफी नशे में था। उसी वक्त इवान ने गाड़ी रोकी थी और इवान ने गाड़ी के डिक्की में पड़े माइनर के सूटकेस को ओपन किया था। वो पूरा सूटकेस पैसों से भरा हुआ था। तब इवान ने उन पैसों में से पहले ही कुछ पैसे निकाल लिए थे और जब उसने एनी को पैसे कम होने की बात बताई तो वो पैसा सचमुच कम निकला था। आगे इवान उस मिनी ट्रक को फ्रांसिस्को एस्केमेज नाम के आदमी के घर पर ले जाता है और फ्रांसिस्को के साथ उसकी बेटी लेटिसिया भी मौजूद थी। उस मिनी ट्रक में एक घोड़ा था जो फ्रांसिस्को अपनी बेटी लेटिसिया को बर्थडे पर गिफ्ट करता है। आगे फ्रांसिस्को एक बैग में पैसा भरकर इवान से सवाल करता है, तुम एनी के लिए कब से काम कर रहे हो? तब इवान कहता है, ये मेरी उनके लिए फर्स्ट ट्रिप है। तब फ्रांसिस्को इवान को सूटकेस देते हुए कहता है, संपत्ति हमेशा उसे मिलती है जो प्रोफेशनल होता है, उसे कभी नहीं मिलती जो विवेकशील या हार्ड वर्किंग होता है। यह सुनकर इवान अपनी कार लेकर वहां से निकल जाता है। इवान रास्ते में वापस जा रहा था और वो कहता है, मुझे पहली बार टेन थाउजेंड यूरो मिले थे ब्रुसेल से मैड्रिड जाने के लिए और वापस ब्रुसेल लौटने के लिए, और यह मेरी अब तक की जिंदगी की सबसे अच्छी डील थी। पर सब कुछ इतना आसान नहीं होता और तभी इवान की गाड़ी का पीछा एक पुलिस की गाड़ी करने लगती है। पुलिस वालों के कहने पर इवान अपनी गाड़ी को वहीं पर रोक देता है। इवान पेपर दिखाता है, तब वो पुलिस ऑफिसर पूछता है क्या ये गाड़ी तुम्हारी है? तब इवान कहता है नहीं, ये गाड़ी मेरे फ्रेंड की है। तब वो पुलिस ऑफिसर कहता है तो चलो गाड़ी की डिक्की खोलो। इवान अपनी गाड़ी की डिक्की खोलता है तो उसमें वही पैसों वाला सूटकेस था। वहीं खड़ा पुलिस ऑफिसर उस सूटकेस को खोलता है तो वो पूरा सूटकेस नोटों की गड्डियों से भरा हुआ था। ये देखकर वहां खड़ा सीनियर पुलिस ऑफिसर कहता है तो ये पैसा भी तुम्हारे फ्रेंड का है? इवान कहता है नहीं, ये पैसा मेरा है, मैंने मैड्रिड में अपना अपार्टमेंट बेचा है, ये पैसा उसी से आया है। तब वहीं खड़ा दूसरा पुलिस ऑफिसर इवान के सर को कार के बोनट पर मारता है। इवान समझ जाता है कि वो पुलिस वाले उसे ऐसे नहीं छोड़ेंगे। तब इवान अपने पास से मोबाइल निकाल के कहता है मैं यहाँ से अभी जाऊंगा या फिर मैं स्पेनिश कॉन्सुलेट को कॉल कर दूंगा। यह सुनकर वहां खड़े पुलिस वाले इवान को बिना कुछ किए चुपचाप वहां से निकल जाते हैं। इवान वो पैसा लेकर एनी के पास जाता है और एनी कहती है जिन पुलिस वालों ने तुम्हें रोका था वो पुलिस वाले भी हमारे ही ऑर्गेनाइजेशन के साथ काम करते हैं। यह सुनकर इवान कहता है मुझे तो लगा था आप लोग मुझ पर विश्वास करने लगे हो। तब एनी कहती है हाँ, अब हम तुम पर हंड्रेड परसेंट विश्वास करने लगे हैं। उन पुलिस वालों को एनी के द्वारा ही भेजा गया था इवान को टेस्ट करने के लिए। आगे एनी इवान को पैसों का पैकेट देकर वो सूटकेस ले लेती है। आगे एनी और इवान दोनों एक पब में जाकर ड्रिंक करने लगते हैं। उसके बाद वो कसिनो में जाकर बैट लगाते हैं और पैसा जीतने के बाद होटल में जाकर दोनों इंटीमेट होते हैं। अब अगले दिन इवान सुबह वापस एनी के घर पर जाता है और एनी इवान से कहती है इवान ये मेरे हस्बैंड है फ्रांसवा लेटिसियर। फ्रांसवा को अपने सामने देखकर इवान शॉक रह जाता है क्योंकि फ्रांसवा लेटिसियर एक बहुत बड़े डायमंड स्मगलर का बेटा था और फ्रांसवा मिडिल मैन का रोल भी अदा किया करता था फॉरेन करेंसी की ट्रैफिकिंग में। फ्रांसवा से मिलने के बाद इवान को कुरियर के लिए और ज्यादा पैसा दिया जाने लगा और उसे एक लग्जरी गाड़ी भी दिला दी गई पैसा कुरियर करने के लिए। सबसे पहले इवान को फ्रांसिस्को एस्केमेच के पास पैसा लेने जाना होता था। फ्रांसिस्को सारा पैसा एक सूटकेस में बंद करके इवान को दे दिया करता था। उसके बाद इवान उस सूटकेस को सुरक्षित बेल्जियम तक ले जाया करता था क्योंकि बेल्जियम को डायमंड ट्रैफिकिंग का स्वर्ग कहा जाता था और बेल्जियम एक ऐसी कंट्री थी जहां से दुनिया में सबसे ज्यादा बैंकिंग ट्रांजैक्शन हुआ करते थे, क्योंकि पूरी कंट्री में बैंकिंग सिस्टम को मॉनिटर करने के लिए दो ही इंस्पेक्टर नियुक्त किए गए थे। एनी इवान के दिए हुए उन पैसों को ले जाकर डायमंड खरीदने का नाटक किया करती थी, यानी वो डॉक्यूमेंट में तो शो करते थे कि उन्होंने डायमंड खरीदे हैं, लेकिन उनका सारा पैसा बेल्जियम से स्विट्जरलैंड के उनके क्लाइंट के अकाउंट में भेज दिया जाता था। इस तरह से ब्लैक मनी वाइट हो जाती थी। लेकिन अब सवाल उठता है फ्रांसिस्को एस्कमेच के पास इतना सारा पैसा आता कहां से था? फ्रांसिस्को एस्कमेच को उनकी लॉबी में मिस्टर थ्री परसेंट कहा जाता था। फ्रांसिस्को के स्पेन में काफी सारे बड़े लोगों के साथ लिंक थे, फिर चाहे वो बड़े बिजनेसमैन हो या बड़े बैंकर हो, राजनेता हो या फिर डेवलपर हो। इन सभी के बीच एक बात कॉमन थी, कुछ राजनेता राज्य की जमीन को अर्बन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के लिए अप्रूवल दे दिया करते थे। उसके बाद बैंकर बहुत ही कम इंटरेस्ट पर हाउसिंग सोसाइटी को लोन दे दिया करते थे और जोन की जमीन पर हाउसिंग डेवलपमेंट और मॉल्स बनाने का काम शुरू कर दिया जाता था और आगे लागत बढ़ाकर हाउसिंग सोसाइटी में फ्लैट बेचे जाते थे।
इन सारे काम में राजनेता, बिजनेसमैन, बैंकर और बिल्डर्स को काफी मुनाफा होता था और इस मुनाफे को वो टेबल के नीचे से काले धन के रूप में लिया करते थे और फिर ये सभी काले धन को फ्रांसिस्को एस्केमेज के पास भेज दिया करते थे। फ्रांसिस्को इन पैसों को बेल्जियम भेजने के लिए इन सभी से तीन परसेंट कमीशन लिया करता था और इन पैसों को डायमंड की झूठी खरीदारी दिखाकर बेल्जियम से सीधा क्लाइंट के स्विट्जरलैंड बैंक अकाउंट में भेज दिया जाता था। इस तरह से इस ब्लैक मनी को व्हाइट में कन्वर्ट किया जाता था। देखा जाए तो ये सारा पैसा स्पेन के टैक्स पेयर का पैसा था। अब मूवी के अगले सीन में फ्रांसिस्को के घर में पार्टी चल रही होती है, तभी वहां पर फ्रांसिस्को की बेटी लेटिसिया आती है और इवान लेटिसिया से कहता है आपने अभी तक भी अपना नाम नहीं बताया। और उसी वक्त वहां पर फ्रांसिस्को आकर इवान और लेटिसिया को बात करते हुए देख लेता है। तब फ्रांसिस्को इवान से कहता है मेरी बेटी के करीब आने की कोशिश बिल्कुल मत करना। फ्रांसिस्को इवान को कुरियर करने के लिए पैसों का सूटकेस देता है। इवान फ्रांसिस्को की बात मानकर वहां से सूटकेस लेकर निकल जाता है। अब मूवी के अगले सीन में हमें सन दो हज़ार तीन का समय बताया जाता है, जब इवान को कुरियर का काम करते हुए काफी समय बीत चुका था और इवान जिनेवा में एनी से एक होटल में मिलता है और इवान एनी से पूछता है तुमने मुझे यहाँ पर क्यों बुलाया। एनी कहती है अब बेल्जियम पहले की तरह सेफ नहीं रहा और हमारे कुछ पार्टनर्स यहाँ पर भी है। वहीं रेस्टोरेंट में एक लुइस ओकाना नाम का आदमी भी अपनी गर्लफ्रेंड के साथ जोर जोर से बातें कर रहा था और वो अपने साथ सूटकेस और अपनी गर्लफ्रेंड को लेकर वहां से निकल जाता है। उन्हें देखकर इवान कहता है उनके कपल होने की संभावना कहीं से भी नजर नहीं आ रही। तब एनी कहती है जब आपके पास एक ब्रीफकेस हो तो सारी संभावनाएं अपने आप बन जाती है। और इवान और एनी भी अपना ब्रीफकेस लेकर वहां से निकल जाते हैं। एनी और इवान रेस्टोरेंट से निकल रहे थे, तभी वहां खड़ा यानिक नाम का गार्ड उन्हें देख रहा था। आगे एनी और इवान मिस्टर स्टोफेल नाम के आदमी से जाकर मिलते हैं। मिस्टर स्टोफेल ने सॉफ्टवेयर इंजीनियर की हेल्प से ऐसा सिस्टम बनाया था जिससे वो लोकल ब्रांच ऑफिस से क्लाइंट के अकाउंट में सीधा पैसा भेज सकते थे। वहीं ऑफिस में एक आदमी अपनी सॉफ्टवेयर टीम को ब्रीफ कर रहा था और वो बोर्ड पर समझाते हुए कहता है हम स्पेन में यूरो की हेल्प से कुछ डायमंड खरीदेंगे, डायमंड माफिया उन पैसों को डॉलर में कन्वर्ट कर देंगे और वो सीधा उन पैसों को स्विट्जरलैंड के बैंक अकाउंट में भेज देंगे। इस तरह से सोर्स ऑफ मनी अननोन रहेगी, इसलिए हम बीच में डायमंड खरीदने का बस एक नाटक करेंगे। इस तरह से हमें ब्लैक मनी को बाहर भेजने में कोई भी रिस्क नहीं रहेगा। एनी और इवान मिस्टर स्टोफेल के ऑफिस में जाकर उन्हें पैसों का सूटकेस दे देते हैं और मिस्टर स्टोफेल कंप्यूटर में प्राइवेट बैंकिंग जिनेवा के अकाउंट से चौदह मिलियन स्विट्जरलैंड के क्लाइंट के बैंक अकाउंट में भेज देते हैं। आगे इवान फोन पर अपनी मॉम से बात कर रहा था, तभी उसकी नजर टीवी पर पड़ती है और इवान देखता है कि लुइस ओकाना नाम के जिस आदमी को उसने रेस्टोरेंट में जिनेवा में देखा था उसका वीडियो फुटेज न्यूज चैनल पर चल रहा था, जिसमें लुइस ओकाना बोल रहा था हम नए लग्जरी डेवलपमेंट प्लान पर काम कर रहे हैं और ये प्रोजेक्ट हम म्युनिसिपल लैंड पर पूरा करेंगे जिसका अभी कोई यूज नहीं हो रहा है। यह देखकर इवान के दिमाग में एक प्लान आता है। अब आगे इवान उसी रेस्टोरेंट में जाता है जहां पर उसने लुइस ओकाना को देखा था। इवान रेस्टोरेंट में बैठा हुआ था, तभी लुइस भी अपनी गर्लफ्रेंड के साथ आता है। लुइस और उसकी गर्लफ्रेंड दोनों वहां पर बैठे हुए थे और इवान अपना बैग लेकर कहीं जाने लगता है।
तब वहां खड़े यानिक नाम के गार्ड को इवान पर कुछ शक होता है और यानिक भी इवान के पीछे जाने लगता है। इवान एक रूम सर्विस वाली लेडी को पैसा देकर लुइस के रूम का कार्ड ले लेता है। इवान लुइस के रूम में जाने वाला था, लेकिन उससे पहले यानिक उसे पकड़ लेता है और यानिक इवान से सवाल करता है, तुम यहाँ पर क्या कर रहे थे? तब इवान कहता है, तुम मेरा बैग ओपन करके उसके अंदर का पॉकेट ओपन करो। यानी कि इवान का बैग ओपन करता है तो उसके अंदर पैसा था। इवान कहता है, ये टेन थाउजेंड यूरो है, तुम चाहो तो इसे रख सकते हो। यानी कि उस पैसों की गड्डी को अपने पास रखकर पूछता है, तुम यहाँ पर क्या करने वाले थे? इवान कहता है, मैं इस आदमी के रूम में ये मिनी कैमरा लगाने आया था। यानिक कहता है, तुम्हारा ये काम मैं कर देता हूँ, तुम बाहर नजर रखो। आगे यानिक लुइस के रूम का कार्ड लेकर लुइस के रूम के अंदर जाता है और वो कुछ जगहों पर हिडन कैमरा इंस्टॉल कर देता है। आगे वो दोनों कार में बैठकर लुइस और उसकी गर्लफ्रेंड के वीडियोस देखने लगते हैं, जहां पर वो दोनों साथ में इंटीमेट हो रहे थे। यानिक इवान से पूछता है, इस वीडियो के लिए तुम इस आदमी से कितना डिमांड करने वाले हो? इवान कहता है, मैं इस वीडियो को दिखाकर इससे कोई भी पैसा नहीं लेने वाला, बल्कि मैं तो इसे मजबूर करूंगा कि ये मेरा काम करे। यानिक कहता है, क्या तुम्हें तुम्हारे बिजनेस के लिए पार्टनर की जरूरत पड़ती है? और इवान और यानिक दोनों ही पार्टनर बन जाते हैं। यानिक के पास फाइटिंग स्किल थी जो इवान के काम में शायद बहुत हेल्प करती। आगे इवान और यानिक दोनों की दोस्ती काफी अच्छी हो गई थी और वो दोनों साथ में एंजॉय करने लगे थे। अब मूवी के अगले सीन में इवान और यानिक एक गेट टुगेदर पार्टी में जाते हैं, जिस पार्टी में लुइस ओकाना भी अपनी फैमिली के साथ मौजूद था। इवान लुइस के पास जाकर कहता है, मिस्टर ओकाना, हम आपको कुछ दिखाना चाहते हैं। आगे यानिक और इवान लुइस को घर के अंदर ले जाकर उसे वो वीडियो दिखाते हैं। तब लुइस पूछता है, आखिर तुम चाहते क्या हो? इवान कहता है, हम पैसों को स्पेन से स्विट्जरलैंड भेजते हैं और हम यहाँ मार्बेला आपके शहर में अपनी ब्रांच ओपन करना चाहते हैं। एक्चुअल में हमें आपके कॉन्टेक्ट चाहिए। यह सुनकर लुइस सोचने लगता है और तभी वो खिड़की के बाहर अपनी छोटी बेटी को देखता है और लुइस इवान से कहता है, मुझे नहीं पता तुम कैसे काम करोगे, पर कोई भी अपना पैसा अनजान लोगों को क्यों देगा? इवान कहता है, हम उनके लिए अनजान बिल्कुल नहीं होंगे क्योंकि आप ही उन्हें हमसे मिलवाओगे। आगे एक पार्टी में इवान और यानिक के साथ लुइस भी मौजूद था और लुइस इवान को उस पार्टी में आए बड़े बड़े लोगों के बारे में बता रहा था। तब जहां पर ये पार्टी चल रही थी उसी जगह की पार्किंग में एक गाड़ी खड़ी हुई थी। उसी गाड़ी में रोहित नाम का पुलिस ऑफिसर बैठा हुआ था जो पार्टी में आए बड़े लोगों पर नजर रख रहा था। रोहित पार्टी में इवान को देखता है और वो अपनी जूनियर लूसिया से पूछता है, ये लड़का कौन है? लूसिया कहती है, अभी मुझे नहीं पता, पर मैं इस लड़के पर भी नजर रखूंगी। आगे इवान उन सभी बड़े लोगों के साथ घर में मीटिंग कर रहा था और इवान उन सभी से कहता है, हम लोग बहुत ही प्रोफेशनल है, आपके पैसों को बिल्कुल सिक्योर तरीके से यहाँ से बाहर ले जाया जाएगा। तब वहीं बैठा एक आदमी कहता है, लेकिन हम लोग तो बहुत लंबे समय से फ्रांसिस्को एस्कमेज के साथ ये काम करते हैं और उसके साथ हमें कभी कोई प्रॉब्लम भी नहीं हुई, तो हम तुम्हारे साथ काम क्यों करेंगे जबकि हम तो तुम्हें जानते भी नहीं है। यह सुनकर इवान वहीं बैठे लुइस को देखने लगता है। तब लुइस कहता है, मैं अच्छी तरह से जानता हूँ आप लोग इवान को नहीं जानते हो, लेकिन वो आपका ये काम बहुत ही सेफ तरीके से करेगा, हमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली और इवान पर आप बिल्कुल ट्रस्ट कर सकते हैं क्योंकि ये मेरा नेफ्यू है।
यहाँ से पैसा भेजने के बाद हम चौबीस घंटे के अंदर ही अपना सारा पैसा यूज कर पाएंगे। हमारे पास पैसों का पूरा एक्सेस होगा। और हमें क्या चाहिए? हमें ट्रस्ट चाहिए जो हमें पूरा मिल रहा है। वो सभी लोग लुइस की बात मानकर इवान के साथ ये डील कर लेते हैं। पैसा स्विट्जरलैंड भेजने पर फ्रांसिस्को एस्कमेच को पैसों का तीन परसेंट कमीशन मिला करता था। वो कमीशन अब फ्रांसिस्को एस्कमेच को ना मिलकर सीधा इवान को मिल रहा था। आगे इवान और योनिक अपनी गाड़ी में बैठे हुए थे। तभी उनके पास एक गाड़ी आकर रुकती है और उसमें से एक आदमी निकलकर एक बैग इवान को दे देता है। योनिक उस बैग को ओपन करके देखता है तो उस बैग में पैसा था जो कि अब इवान को कुरियर करना था। इवान वो पैसा होटल रूम में एनी को दिखाता है और एनी कहती है अब फ्रांसिस्को एस्केमेच का क्या होगा, उसे बिल्कुल पसंद नहीं आएगा कि तुमने उससे उसके क्लाइंट छीन लिए। इवान कहता है तुम उसकी चिंता मत करो। अब मूवी में आगे हमें दो हज़ार चार का समय बताया जाता है जब इवान अपने पेरेंट्स से मिलता है और वो उन्हें महंगे गिफ्ट देता है। तब इवान के फादर पूछते हैं तुम ब्रुसेल में करते क्या हो? इवान कहता है मैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करता हूँ, हम फाइनेंशियल प्रोडक्ट हैंडल करते हैं, पैसों को कुरियर करते हैं। इवान के पिता कहते हैं तो तुम उन पॉलिटिशियन के लिए काम करते हो जो टीवी पर आकर बकवास करते हैं। इवान कहता है मैं जो भी करता हूँ लेकिन काफी सारा पैसा कमाता हूँ। तब इवान के पिता कहते हैं यदि तुम गैरकानूनी काम करोगे तो किसी न किसी दिन मुश्किल में पड़ोगे। इस बात को लेकर इवान और उसके पिता में बहस होने लगती है और इवान के पिता कहते हैं एक दिन तुम जरूर पछताओगे। ये कहकर इवान के पिता वहां से चले जाते हैं। आगे एक क्रूज पर पार्टी चल रही थी, वहां पर इवान और यानिक भी पहुंचते हैं और ऊपर जाकर इवान फ्रांसिस्को की बेटी लेटिसिया से बात करने लगता है। तब लेटिसिया कहती है मेरे पिता तुम्हारे बारे में बात कर रहे थे, तुम बिजनेस में काफी अच्छा कर रहे हो। तब इवान कहता है मैंने अभी अकेले काम करने का तय किया है और मैं ये काम ठीक ठाक कर रहा हूँ। तभी वहां पर फ्रांसिस्को भी आ जाता है और फ्रांसिस्को इवान से कहता है इवान तुम यहाँ पर। तब लेटिसिया वहां से चली जाती है और फ्रांसिस्को कहता है आखिर तुमने अपने दांत साफ करवाई लिए। इवान कहता है मैं पहले ही आपको ये सब एक्सप्लेन करने वाला था। फ्रांसिस्को कहता है नहीं, तुम्हें कुछ भी एक्सप्लेन करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है, तुम अभी बहुत पैसा कमा रहे हो और मैं अभी बहुत पैसा खो रहा हूँ। मैं सप्लाई और डिमांड के मार्केट को अच्छी तरह समझता हूँ। तुम मेरे क्लाइंट को तोड़ते जा रहे हो और मैं उसका नतीजा भुगत रहा हूँ। तभी वहाँ यानिक आ जाता है और वो इवान से पूछता है क्या सब कुछ ठीक है? इवान कहता है कोई बात नहीं, चलो यहाँ से चलते हैं। और यानिक और इवान दोनों वहां से निकल जाते हैं। वो दोनों गाड़ी से जा रहे थे तभी उनके गाड़ी के सामने आकर एक गाड़ी खड़ी हो जाती है और उस गाड़ी में से कुछ आदमी निकलकर इवान और यानिक दोनों को मारने लगते हैं और वो लोग उन दोनों की पिटाई करके वहां से निकल जाते हैं। इवान समझ गया था कि उन पर यह हमला किसने करवाया था। आगे इवान यानिक को लेकर फ्रांसिस्को के घर पर जाता है। तब फ्रांसिस्को पूछता है तुम लोगों को ज्यादा चोट तो नहीं आई? तब इवान कहता है हम लोग ठीक है, हम लोग अभी भी मार्बेला नहीं छोड़ने वाले। हम लोग ये भी जानते हैं कि कोस्टा डेल सोल दुनिया का स्वर्ग है, पर इस स्वर्ग में हम आपकी परमिशन के बिना काम नहीं कर सकते, इसलिए हम आपके क्लाइंट के लिए कोई भी परेशानी खड़ी नहीं करेंगे। आपके क्लाइंट हमेशा आपके क्लाइंट रहेंगे, हम उनके साथ डील नहीं करेंगे। और जो हमारे क्लाइंट के पास से हमें कमीशन मिलेगा उसमें से भी टेन परसेंट हम आपको देने के लिए तैयार है। तब फ्रांसिस्को कहता है पहले दो साल तुम्हें मुझे थर्टी परसेंट कमीशन देना होगा और उसके बाद तुम मुझे ट्वेंटी परसेंट कमीशन दे सकते हो। इवान फ्रांसिस्को की बात मानकर उसके साथ डील कर लेता है। फ्रांसिस्को से डील करके यानिक और इवान दोनों अपने काम में जुट जाते हैं। वो रोजाना अपने क्लाइंट का पैसा कुरियर करके स्विट्जरलैंड भेजने लगे थे और उससे मोटा पैसा भी कमाने लगे थे। पैसों के साथ साथ इवान की अय्याशी करने की आदत भी बढ़ने लगी थी। आगे हमें दो हज़ार पाँच का समय बताया जाता है जब एनी इवान के अपार्टमेंट में जाती है। तब इवान के अपार्टमेंट से कोई लड़की बाहर निकलती है। ये देखकर एनी गुस्सा होकर इवान को उसके रूम में जाकर जगाती है और एनी इवान से कहती है, मुझे तुमसे कुछ बात करनी है। इवान बाहर जाकर बैठता है। तब एनी उससे कहती है, फ्रांसवा मेरे हस्बैंड को टिप मिली है कि पुलिस हमारे खिलाफ इन्वेस्टिगेशन कर रही है, हम लोग मुश्किल में फंसते जा रहे हैं, इसलिए हमें हमारा काम संभल के करने की जरूरत है। यह कहकर एनी वहां से चली जाती है। आगे इवान यानिक के साथ कोई पार्टी में जा रहा होता है। तभी वो देखता है कि कोई गाड़ी उसका पीछा कर रही थी। इवान पार्टी में पहुंचता है तो वहां पर लुइस उसे अपने दोस्तों से मिलवाता है। वहीं पर इवान को लेटिसिया भी मिलती है और इवान उससे बात करने लगता है। लेटिसिया भी इवान से इम्प्रेस हो गई थी और वो उसे अपना नंबर देकर वहां से निकल जाती है। आगे यानिक और इवान पार्किंग में थे। तब यानिक इवान से कहता है, तुम्हें लेटिसिया से दूर रहना चाहिए, उसके पिता ने तुम्हें वार्निंग दी है। तब इवान कहता है, वो सब छोड़ो और वो गाड़ी देखो, मैंने कहा था ना कोई हमारा पीछा कर रहा है। इवान उस गाड़ी के पास जाकर गाड़ी में बैठे आदमी से कहता है, मैं तुम्हारे बॉस से मिलना चाहता हूँ। तब वो लोग इवान और यानिक को पुलिस हेडक्वार्टर ले जाते हैं और उन दोनों को इंस्पेक्टर मैनुअल रॉयक से मिलवाते हैं जो उनके ही केस की इन्वेस्टिगेशन कर रहा था। तब इवान कहता है, क्या आप लोग बताओगे आपकी टीम हमारा पीछा क्यों कर रही है? तब इंस्पेक्टर कहता है, देखो हम तुम्हारा पीछा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि तुम्हारा मिलना जुलना लुइस ओकाना और फ्रांसिस्को एस्कमेज जैसे लोगों के साथ है। ये लोग जो काम करते हैं उसका रास्ता सीधे जेल की तरफ जाता है, इसलिए उनके साथ साथ तुम्हें भी जेल जाना पड़ सकता है। जो तुम पैसा देश से बाहर भेजते हो वो मनी लॉन्ड्रिंग स्कैम कहलाता है और ये सब करके तुम क्रिमिनल्स का साथ दे रहे हो, इसलिए बताओ तुम जेल में जाना चाहते हो या अपने बॉसेस को भेजना चाहते हो। रोहित से बात करके इवान और यानिक दोनों पुलिस स्टेशन से बाहर निकल जाते हैं। तब यानिक कहता है, इवान हम फंस चुके हैं। तब इवान कहता है, क्या तुमने सुना नहीं, यदि हम एस्कमेच को पकड़वा देंगे तो हम आराम से बाहर अपना बिजनेस कर पाएंगे। इवान पुलिस के द्वारा पकड़ा ना जाए और फ्रांसिस्को एस्कमेच और लुइस को शक ना हो कि उसकी वजह से वो पकड़े गए हैं, इसलिए इवान पुलिस की कार्रवाई से पहले ही विदेश जाने का प्लान बनाता है। विदेश निकलने से पहले इवान लेटिसिया को भी कॉल करता है अपने साथ जाने के लिए और आगे लेटिसिया और इवान प्राइवेट प्लेन में पेरिस के लिए निकल जाते हैं और वो दोनों प्लेन में ही इंटीमेट होने लगते हैं। आगे इवान लेटिसिया को प्रपोज करके उसे एक रिंग गिफ्ट करता है और लेटिसिया उस रिंग को देखकर काफी खुश होती है। दूसरी तरफ स्पेन में पुलिस करप्शन में शामिल सभी लोगों को पकड़ने लगती है और उन सभी के एसेट सीज करने लगती है। पुलिस सिटी काउंसलर, डेवलपर के साथ साथ लुइस ओकाना और फ्रांसिस्को एस्कमेच को भी अरेस्ट कर लेती है क्योंकि ये लोग काला धन विदेश भेजने का काम कर रहे थे। लेटिसिया भी इवान के साथ मौजूद थी और वो ये न्यूज देखती है।
लेटिसिया देखती है कि उसके पिता भी पकड़े जा चुके हैं। यह देखकर लेटिसिया बिना कुछ कहे अपना सामान पैक करने लगती है वापस स्पेन जाने के लिए। तब इवान उसे कहता है, लेटिसिया तुम जानती हो ना मैं तुम्हारे साथ वहां पर नहीं आ सकता, नहीं तो मैं भी पकड़ा जाऊंगा। तब लेटिसिया कहती है, हाँ मैं जानती हूँ। और लेटिसिया इवान को बाय कह के वहां से चली जाती है। लेटिसिया के वहां से जाने के बाद इवान मन ही मन खुश होता है क्योंकि फ्रांसिस्को एस्केमेज के खिलाफ सबूत इकट्ठा करने के लिए उसने पुलिस की हेल्प की थी। आगे इवान एनी और उसके हस्बैंड फ्रांसवा से मिलता है और इवान कहता है, मैं जानता हूँ एस्केमेज के साथ क्या हुआ, पर सब कुछ ठीक है, अब एस्केमेज के क्लाइंट को हम हैंडल करेंगे। तब एनी कहती है, मुझे लगता है हमें थोड़े दिन शांत रहना चाहिए क्योंकि हम भी पकड़े जा सकते हैं, जल्दी ये बबल बस्ट हो जाएगा, पूरे यूरोप में इकोनॉमिक क्राइसिस आने वाला है, इसलिए हमें कुछ समय के लिए शांत रहना चाहिए। तब इवान उनकी बात मानकर अय्याशी के काम में लग जाता है क्योंकि उनके पास काफी सारा पैसा बचा हुआ था। एक दिन इवान सुबह लड़कियों के साथ सोया हुआ था, तभी वहां पर लेटिसिया आ जाती है और वो इवान को लड़कियों के साथ सोता देख उसके मुंह पर रिंग फेंक कर वहां से चली जाती है। तभी इवान को उसकी माँ का कॉल आता है और उसकी माँ उसे बताती है कि उसके डैड अब दुनिया में नहीं रहे। तब इवान अपनी माँ के पास जाता है और अपने पिता को याद करके बहुत दुखी होता है। आगे हमें दो हज़ार सात का समय बताया जाता है जब इक्कीसवीं सदी का बहुत बड़ा इकोनॉमिक क्राइसिस आया था। रियल एस्टेट बबल बस्ट हो गया था और ये सब अमेरिका में लेमन ब्रदर क्राइसिस के दौरान हुआ था। इसका इफेक्ट पूरी दुनिया और स्पेन पर भी पड़ा था। स्पेन में भी कई लोगों को अपना घर और नौकरी छोड़नी पड़ी थी। आगे हमें वापस इवान को दिखाया जाता है जब उसका काम पूरी तरह से बंद हो चुका था और वह पहले की तरह एक छोटे रेस्टोरेंट में बैठकर अपने फ्रेंड्स के साथ डिनर कर रहा था। इवान अपने दोस्तों से बात कर ही रहा था, तभी उसकी नजर रेस्टोरेंट में आए दो चाइनीज आदमियों पर पड़ती है। वो दोनों चाइनीज आदमी रेस्टोरेंट के मालिक से पैसा लेकर बाहर निकल जाते हैं। तब इवान भी उनका पीछा करने के लिए बाहर जाता है और इवान अपनी गाड़ी से उनकी गाड़ी का पीछा करने लगता है। तब इवान देखता है वो दोनों चाइनीज आदमी गाड़ी रोककर एक दूसरी शॉप से भी पैसा कलेक्ट करने लगते हैं। आगे इवान जेल में उसके पार्टनर लुइस ओकाना से जाकर मिलता है और उससे चाइनीज गैंग के बारे में पूछता है जो शॉप से पैसा कलेक्ट करती है। लुइस कहता है उस गैंग के लीडर का नाम याओ मिंग है। याओ मिंग भी बहुत बड़ी मात्रा में काले धन का हेरफेर करवाता है। जो शॉप से वो पैसा कलेक्ट करता है वो तो उसके लिए मूंगफली के बराबर है। इवान कहता है तो उसके पास पैसा आता कहाँ से है? लुइस कहता है वो चाइना से स्पेन में काफी सारा सामान इंपोर्ट करवाता है और वो इंपोर्ट करे हुए सामान की कीमत स्पेन गवर्नमेंट को बहुत ही कम बताता है ताकि उसे इंपोर्ट ड्यूटी कम देना पड़े, और वो चाइना से सस्ते में सामान मंगवाकर स्पेन में महंगा बेचता है। लेकिन उसने चाइना के जिस डीलर से सामान मंगवाया है उसे भी उसे पे करना पड़ता है और वो ये पैसा चाइना में कैश में भेजता है।
इवान पूछता है लेकिन वो स्पेन से चाइना पैसा कैसे भेजते हैं? लुइस कहता है उनका तरीका बहुत ही पुराना है। आगे हमें दिखाते हैं कि वो लोग स्पेन से चाइना जाने वाले लोगों के साथ वो पैसा भेजते हैं, उनके कमर में नोटों की गड्डियां बांधकर या उनके सामान में चुपके से नोटों की गड्डियां छिपाकर, और इन सब काम में उनका पैसा पकड़ा भी जाता है। आगे लुइस कहता है याओमिन भी हमारी तरह एम्बिशियस है, यदि हम उसे ऐसा कोई सिस्टम प्रोवाइड करवा दे जिससे वो आसानी से अपना पैसा चाइना भेज सके तो उससे तुम्हें भी पैसा कमाने का मौका मिल सकता है। आगे इवान जेल से बाहर निकलकर एनी से मिलता है और वो उसे अपना प्लान बताता है कि वो चाइनीज गैंग के साथ काम करना चाहता है। चाइनीज बहुत बड़ी मात्रा में स्पेन से अपना पैसा चाइना भेजते हैं, हम उनका पैसा कुरियर करने में उनकी हेल्प कर सकते हैं। एनी कहती है इवान अब सब कुछ बहुत बदल चुका है, अब स्विट्जरलैंड पैसा भेजना इतना आसान नहीं रहा। गवर्नमेंट काफी सारे अकाउंट्स को कंट्रोल करती है। क्राइसिस के दौरान काफी सारा पैसा अपोजिट डायरेक्शन में बहा और अब हमारे क्लाइंट को कैश की जरूरत है। अब हमें कैश में पैसा वापस स्पेन लाना होगा। यह सुनकर इवान कहता है मेरे पास एक आइडिया है। आगे इवान के कहने पर एनी आगे एनी इवान के साथ जाकर योमिन नाम के चाइनीज गैंग लीडर से मिलती है। इवान योमिन को डील समझाते हुए कहता है हमारे क्लाइंट के पास स्विट्जरलैंड में काफी सारा कैश मौजूद है, हम वो पैसा आपके चाइनीज बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करवा सकते हैं, बदले में आपको आपका कैश जो स्पेन में मौजूद है उसे हमें देना होगा। आपका पैसा सही सलामत चाइना भेजने के एवज में आपको हमें तीन परसेंट कमीशन देना होगा। तब इवान योमिन का चाइना का बैंक अकाउंट नंबर लेकर अपने आदमी स्टोफेल से बोलकर योमिन के अकाउंट में तीन लाख यूरो ट्रांसफर करवा देता है और योमिन को उसी वक्त मैसेज आ जाता है। यह देखकर योमिन इवान और एनी से डील कर लेता है। योमिन के साथ काम करके इवान का काम काफी अच्छा चल रहा था। आगे एनी और इवान दोनों एक रेस्टोरेंट में डिनर कर रहे थे। तभी वहां पर फ्रांसिस्को एस्कमेज अपनी बेटी लेटिसिया के साथ वहां पर आ जाता है और फ्रांसिस्को इवान को देखकर कहता है ये तो मेरे लिए सरप्राइज है, जज ने मेरा केस डिसमिस कर लिया इसलिए मैं सेलिब्रेट करने आया हूँ। मैं छह महीने जेल में रहा पर तुम में से कोई भी मुझसे मिलने नहीं आया। ये बोलकर फ्रांसिस्को इवान के बारे में बुरा भला बोलने लगता है। तब इवान भी फ्रांसिस्को पर गुस्सा करता है और वो एनी के साथ वहां से निकल जाता है। आगे इवान अपने घर पर आता है तो वो देखता है एनी काफी परेशान थी और वो किसी से फोन पर बात कर रही थी। एनी इवान को न्यूज़पेपर दिखाकर कहती है ये देखो हम बर्बाद हो गए हैं। तब इवान न्यूज़पेपर देखता है जिस पर न्यूज़ छपी थी फालचानी लिस्ट, जिसके कारण बहुत बड़ा फ्रॉड उजागर हुआ है। यह देखकर इवान पूछता है इस न्यूज़ का मतलब क्या है और ये फालचानी कौन है? एनी कहती है फालचानी हमारे सॉफ्टवेयर इंजीनियर स्टोफेल के लिए काम करता था, उसने स्टोफेल को धोखा देकर हमारे क्लाइंट के सारे स्विट्जरलैंड की बैंक डिटेल उजागर कर दिए। स्टोफेल हमारा सारा पैसा लेकर गायब हो गया। इवान अब हमें जल्द से जल्द यहाँ से निकलना चाहिए। आगे इवान और एनी जल्दी से उनके होटल रूम से भागने लगते हैं, पर रास्ते में ही चाइनीज गैंग वाले उन्हें पकड़ लेते हैं और वो उन्हें पकड़कर सीधा याओमिन के पास ले जाते हैं। याओमिन कहता है मैंने तुम्हारे बारे में काफी कुछ सुना है, तुमने पहले भी अपने पार्टनरों की मुखबरी करके उन्हें जेल भेजा है, आज नहीं तो कल तुम्हें पुलिस पकड़ लेगी और तुम उन्हें मेरे बारे में सब कुछ बता दोगे और मुझे भी तुम्हारे पिछले पार्टनर्स की तरह जेल जाना होगा।
ऐसा कहकर योमिन इवान और एनी को अपने आदमियों को मारने के लिए कहता है। तो इवान कहता है रुको रुको, मुझे मत मारो, हमें मारने से तुम्हें कुछ नहीं मिलने वाला। जो पैसा तुम्हारा स्पेन में तुम उसका क्या करोगे? मैं मानता हूँ हम स्विट्जरलैंड के जरिए अब तुम्हें चाइना पैसा नहीं भिजवा सकते, पर मैं कोई ना कोई रास्ता निकालकर तुम्हारा सारा पैसा चाइना भिजवा सकता हूँ। योमिन इवान के बात मानकर उसे छोड़ देता है। आगे इवान वो सारा कैश पैसा एक कंटेनर में रखवा देता है। आगे इवान एनी को अलविदा कहकर कंटेनर में जाकर बैठ जाता है और एक जहाज के द्वारा उस कंटेनर को हांगकांग भेज दिया जाता है और इवान हांगकांग में पहुंचकर वो सारा पैसा याओमिंग के आदमियों को सौंप देता है। आगे इवान पैसा पहुंचाकर हांगकांग में पार्टी कर रहा था, तभी वहां चाइनीज पुलिस आ जाती है और पुलिस ऑफिसर इवान को कहता है स्पेनिश पुलिस द्वारा आपको अरेस्ट करने का ऑर्डर दिया गया है। आगे इवान स्पेन में इंस्पेक्टर रॉय के सामने बैठा हुआ था। तब रॉय कहता है मैं तुम्हें लॉयर से मिलवा दूंगा, पर वो तुम्हारे लिए ज्यादा बुरा होगा, पर अभी तुम्हें सिर्फ पंद्रह से बीस साल तक की जेल होगी। मुझे उस डील के बारे में सब कुछ बताओ जो तुमने हांगकांग में पूरी की। तब इवान कहता है तुम्हें इन सब के बारे में किसने बताया? जरूर फ्रांसिस्को ने बताया होगा या फिर चाइनीज गैंग वालों ने। तब रॉय इवान को कहता है हमने उसे ऑफर दिया, क्या तुम अपने प्यार को चाहती हो या फिर अपनी आज़ादी चाहती हो? तो उसने अपनी आज़ादी को चुना। रॉय इवान को बता रहा था कि उसके खिलाफ एनी ने गवाही दी। यह कहकर रॉय वहां से चला जाता है। आगे पुलिस इवान को ले जा रही थी, तभी वो रास्ते में एनी को देखता है जिसने उसके खिलाफ पुलिस को गवाही दी थी। इवान भी समझ जाता है कि एनी ने ही उसे फंसाया है। एनी पुलिस को अपने सारे क्लाइंट की डिटेल बता देती है और पुलिस स्पेन में सभी जगह सर्च ऑपरेशन चलाती है। पुलिस याओमिंग को भी पकड़ लेती है जिसके पास एक पॉइंट दो बिलियन कैश बरामद होता है और इवान भी जेल में ये न्यूज देखता है और ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है। स्पेन में पब्लिक सेक्टर के नौ बिलियन यूरो की धोखाधड़ी का ये स्कैम उजागर हुआ था और फॉल्चानी लिस्ट से एक पॉइंट आठ बिलियन यूरो का खुलासा हुआ था, जो स्पेन का पैसा स्विट्जरलैंड के बैंक अकाउंट में जमा था। इस घटना से स्पेन पर कर्जा तीन गुना बढ़ गया था। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें बताइए कमेंट सेक्शन में। हमारे इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में यस टाइप कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि Picture Abhi Baki Hai मेरे दोस्त।